Hello friends, welcome to my universe. Sunday science news के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। वैसे ये हर सप्ताह आना चाहिए और आता है भी, पर पिछले सप्ताह बारिश हुआ, समझ सकते हो, और फिर बुखार आ गया। वैसे पिछले सप्ताह कुछ खास था भी नहीं, तो दो सप्ताह का एक ही बार में न्यूज़ कवर कर देते हैं। तो चलिए बिना देरी किए let's get into the video into the video into the video into. तो पहला न्यूज़ निकल के आ रहा है पंद्रह जून से, जहां एस्ट्रोनॉमर्स ने ये कहा कि उन्होंने एक मल्टी प्लैनेट सिस्टम को खोज लिया। मल्टी प्लैनेट सिस्टम मतलब सोलर सिस्टम के जैसा ही किसी और स्टार के चारों ओर प्लैनेट घूमता हुआ, समझ गए। ये सिस्टम हमसे लगभग तैंतीस लाइट ईयर्स का दूरी में है, शायद वहाँ पे कोई alien भी मिल जाए। चलिए बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की तरफ। सो नेक्स्ट न्यूज़ है सोलह जून से, जहां साइंटिस्ट का यह दावा है कि वो ब्लैक डेथ के मिस्ट्री को सॉल्व कर लिए हैं। ब्लैक डेथ फोर्टीन सेंचुरी का एक प्लेग है या फिर एक महामारी है जो कि यूरोप के उस टाइम के लगभग आधे पॉपुलेशन को ख़त्म कर चुका था। और अब साइंटिस्ट एक विक्टिम के डी एन ए को एनालाइज करके ये पता कर लिए कि ये इतना खतरनाक क्यों था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आता है चाइना से, जो कि उन्नीस जून का है, जहां चाइना के luner mission के दौरान चांद पर मिलने वाले वाटर के ऊपर शोध कर रहा है, जिस पर साइंटिस्ट का ये कहना है कि वाटर के एविडेंस जो मिले हैं वो हाइड्रोक्सिल फॉर्म में है और वो एपेटाइट नामक एक खनिज के साथ है। और नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आता है इंडिया से, जहां ट्वेंटी थर्ड जून को ये खबर आया कि ISRO का अपना satellite P S L V C fifty three को सिंगापुर से लॉन्च करने वाले हैं और ये लॉन्च डेट थर्टी जून को रखा गया है। बहुत बढ़िया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। और नेक्स्ट न्यूज़ भी तेईस जून से, जहां यूरोप के Ariane five rocket India का G S A T twenty four satellite को लॉन्च करेगा, जो कि एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है और इसे ISRO द्वारा बनाया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। और अगला न्यूज़ भी तेईस जून से निकल के आता है, जहां Bepicolombo spacecraft ने मरकरी का सेकंड फ्लाई बाय तेईस जून को ही कंप्लीट किया। इसने मरकरी प्लेनेट के सरफेस से लगभग दो सौ किलोमीटर के दायरे पे फ्लाई बाय किया, जिसके वजह से मरकरी के कुछ नए इमेज सामने निकल के आए हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की तरफ। और नेक्स्ट न्यूज़ है चौबीस जून से, जहां फ्रांस में अभी तक का सबसे बड़ा bacteria को खोज लिया गया है, जिसको आप नेकेड आई से भी देख सकते हैं। इसका लेंथ लगभग सात सौ पचास माइक्रोमीटर है और ये फ्रांस के कुछ इलाकों में पाया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की तरफ। और जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो चौबीस जून से ही है, जहां NASA ने चांद के डस्ट को नीलाम करने से रोक लिया, जिसको कि अपोलो मिशन के दौरान लाया गया था चांद से। देखते हैं आगे क्या होता है, कुछ भी होगा तो मैं हूँ ही इन्फॉर्म करने के लिए। तो बस आज के लिए इतना ही। अब से रेगुलर वीडियो आएंगी और न्यूज़ भी रेगुलरली आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय।